अस्सलामुअलैकुम, आज हम बनाएंगे भुना मटन मसाला बकरा ईद स्पेशल। मटन हमने ले लिया है साढ़े सात सौ ग्राम। अच्छे से साफ़ कर लिया है हमने, साफ़ पानी से धो लिया है। तेल हम लेंगे चार बड़े चम्मच। खड़े गरम मसाले और नमक, मिर्ची, हल्दी, धनिया, Kashmeri Lal mirch, ढाई सौ ग्राम प्याज और ढाई सौ ग्राम लहसुन। तेल को हाई फ्लेम पे गरम कर लेंगे। गरम होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे सारे गरम मसाले। गरम मसाले सारे ही चिड़क जाएंगे, अच्छे से गरम हो जाएंगे। फिर हम इसमें डालेंगे लहसुन। हमें गरम तेल में ही लहसुन डालने हैं। लहसुन डालने के बाद अच्छे से हिला लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे प्याज। सारे कटे हुए प्याज डाल देंगे। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ब्राउन होने तक इन्हें अच्छे से भून लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे गोश्त।
कौन सी तो बना रहा है।
सारा डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मटन को हमने डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गोश्त को ब्राउन होने तक भून लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक या डेढ़ गिलास पानी। मटन का कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पानी, एक या डेढ़ गिलास।
मिक्स कर लेंगे। और अब हम ढक्कन लगा के तीन सीटी ले लेंगे। तीन सीटी लगानी है हमें ताकि गोश्त अच्छे से गल जाए। तीन सीटी लेने के बाद अब हम इसे खोलकर चेक कर लेंगे मटन पका है या नहीं। तोड़कर हमें चेक कर लेना है मटन पका है या नहीं, चेक कर लेंगे। अगर नहीं पका है तो एक सीटी और लेंगे। एक सीटी और ले लेंगे ताकि मटन जो है वो अच्छे से पक जाए, गल जाए। एक सीटी ले ली है। अब हम इसे अच्छे से चेक कर लेंगे सारे मसालों को। सारे मसाले गल चुके हैं। अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। बीच बीच में हमें चेक करते रहना है। अच्छे से पक चुके हैं लहसुन प्याज। तेल छोड़ना स्टार्ट हो गया है। अच्छे से पक चुके हैं लहसुन प्याज, अच्छे से गल चुके हैं। सारे लहसुन प्याज गल चुके हैं अच्छे से। अब हम इसमें डालेंगे सारे मसाले, नमक, मिर्ची, हल्दी और धनिया, खड़ी लाल मिर्च तीन से चार। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही शानदार कलर आ रहा है सब्जी का।
एक चम्मच हम डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्ची, सिर्फ रंग के लिए, बहुत ही अच्छा कलर आता है। सारे मसालों ने तेल छोड़ दिया है, मसाले अच्छे से पक चुके हैं। थोड़ी देर हम इसे ढककर पका लेंगे। सब्ज़ी बनकर रेडी है। अभी हम इसमें डालेंगे काली मिर्च, मिक्स कर लेंगे। हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम इसे करेंगे अच्छे से सर्व। बकरा ईद स्पेशल बहुत ही टेस्टी बनेगी सब्ज़ी, एक बार ट्राई करें और कमेंट में बताएं कि कैसी बनी। हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है अच्छे से माशाल्लाह। भुना मटन बकरा ईद स्पेशल बनाएं, एंजॉय करें और कमेंट में बताएं कैसी बनी। खुदा हाफिज़।